नमस्कार दोस्तों, इस वीडियो में बात करेंगे josaa 2020 में किसे सिक्स्थ राउंड में जाना चाहिए, ठीक है। Who should go for JoSAA sixth round, ठीक है जी। जो josaa 6th round होता है वो थोड़ा RISKY होता है, तो क्या उसके एडवांटेजेस हैं, क्या डिसएडवांटेजेस हैं, पूरा अपन एनालिसिस करेंगे और किसको जाना चाहिए, ठीक है। इस वीडियो को देखने के बाद ही आप डिसाइड करना कि आपको josaa 6th round में जाना चाहिए या नहीं जाना चाहिए, क्योंकि क्या है, कुछ पैसे वगैरह का भी लॉस हो जाता है josaa 6th round में भी। तो आप पूरा वीडियो को देखिएगा, पूरा समझिएगा कि josaa 6 round में किसे जाना चाहिए। तो देखिए, सबसे पहले थोड़ा सा अपन फैक्ट्स एंड फिगर पे बात करते हैं कि जो josaa का जो आपका फिफ्थ राउंड होने वाला है, ठीक है, फोर्थ राउंड तक तो हो गए आपके। अब जो आपका फिफ्थ राउंड का जो रिजल्ट आउट होगा वो होगा थर्ड नवंबर को फाइव पी एम पे, ठीक है। मतलब वो फाइव पी एम मतलब सिक्स पी एम, दस पी एम तक भी आ जाता है, ठीक है, वो थोड़ा सा इनका डिले होता है। लेकिन अगर बात करें अपन जो इनके शेड्यूल में लिखा है, तो थर्ड नवंबर को आपका फिफ्थ राउंड का रिजल्ट आ जाएगा और सेवन्थ नवंबर को आपका पाँच बजे जो आपका सिक्स्थ राउंड का रिजल्ट है वो आपका रिलीज कर दिया जाएगा, ठीक है। सिक्स्थ राउंड का आपका रिजल्ट आ जाएगा सात नवंबर तक, ठीक है। अब अपन बात करते हैं कि जो सिक्स्थ राउंड जो है ना वो फाइनल राउंड फॉर आईआईटीज़ है, मतलब कि अब आईआईटीज़ की जो सीटें हैं वो सिक्स्थ राउंड के बाद नहीं डिस्ट्रीब्यूट होंगी, ठीक है। अपन इस पर बात करेंगे थोड़ी देर बाद कि फाइनल राउंड फॉर आईआईटीज़ का मतलब क्या है। इसके बाद फिर अगर बात करें कि ये जो सिक्स्थ राउंड है वो last round of JoSAA 2020 भी है, मतलब इसके बाद फिर जो josaa का कोई और आगे राउंड नहीं होगा, फिर सीसेब या स्पॉट राउंड्स होंगे, ठीक है। इसके बाद अगर और बात करें अपन तो जैसा आप देख पा रहे होंगे कि जो फोर्थ नवंबर से सिक्स्थ नवंबर अगर डेट बात करें, ठीक है, तो वहाँ पर आपको तभी आप सीट विड्रॉ करा सकते हैं। ये चार नवंबर से लेकर छः नवंबर तक आपका last round for seat withdrawal है, ठीक है। मतलब छः नवंबर से पहले पहले जो आप सीट विड्रॉल या एग्जिट करना चाहते हैं josaa से तो कर सकते हैं। सीट विड्रॉल और एग्जिट में क्या डिफरेंस है जल्दी से बता देता हूँ। सीट विड्रॉल का मतलब है अगर आपको सीट मिल गई है, सीट एक्सेप्टेंस फी आपने दे दी है और आपको जो सीट मिली है उससे आप सेटिस्फाइड नहीं है, तो आप सीट विड्रॉल कर लीजिए। सीट विड्रॉल करने से आपके कुछ टू थाउजेंड रुपीज़ कट कट होके आपके, जैसे आपने थर्टी फाइव थाउजेंड पे किया है, ओबीसी जनरल की बात कर रहा हूँ, तो आपको टू थाउजेंड रुपीज़ कट करके थर्टी थ्री थाउजेंड रुपीज़ आपको रिफंड हो जाएंगे, वो एक दो महीने के अंदर रिफंड हो जाते हैं। और अगर आपने एग्जिट किया है, ठीक है, एग्जिट वो स्टूडेंट करेंगे जिनको कोई भी सीट अलॉट नहीं हुई, तो सीधे एग्जिट करेंगे, तो उन्होंने कुछ पैसे पे ही नहीं किए थे, तो एग्जिट ऑप्शन करके वो josaa से बाहर हो सकते हैं। तो ये तो था कि जो फोर्थ नवंबर और सिक्स्थ नवंबर रात बारह बजे से पहले पहले जो है आप सीट विड्रॉल कर सकते हैं, उसके बाद आप सीट विड्रॉ नहीं कर सकते। क्यों? क्योंकि सेवन्थ राउंड सेवन्थ नवंबर को आपका सिक्स राउंड का रिजल्ट आ जाएगा और सिक्स राउंड में कोई विड्रॉल नहीं होता है। अब ये तो बात हो गई फैक्ट्स एंड फिगर्स पे कि हमारे पास क्या क्या कब आपका जो है सिक्स राउंड हो रहा है, छः सात नवंबर को, फिफ्थ राउंड आपका थ्री नवंबर को हो रहा है, और अगर आपको सीट विड्रॉ करानी है, एग्जिट कराना है तो चार नवंबर से छः नवंबर के बीच में आप करा सकते हैं। अब बात करते हैं एडवांटेजेस एंड डिसएडवांटेजेस के बारे में कि क्या डिसएडवांटेजेस हैं josaa 6 round में जाने पर मेरे को क्या नुकसान होगा और क्या फ़ायदे हैं, ठीक है, या फ़ायदे तो ज़्यादा ही हैं, अपन बात करते हैं। और इसमें अपन Cut Off वगैरह भी बात करेंगे कि अभी क्या Cut Off वगैरह चल रहा है, 2019 में क्या गया था जो सेकंड लास्ट राउंड से लास्ट राउंड में क्या पीक वगैरह गया था, क्योंकि जो पीक वगैरह आता है, जो कट ऑफ जो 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 कट ऑफ है वो इंक्रीज होता है, ठीक है, किस राउंड में होता है, सेकंड लास्ट राउंड से लास्ट राउंड के बीच में होता है। जैसे पिछली बार सेवन्थ राउंड थे, सात राउंड हो रहे थे, तो छः सिक्स राउंड से सेवन्थ राउंड में, मतलब सेवन्थ राउंड में ही कट ऑफ इंक्रीज हुआ था, और इस बार छः राउंड हो रहे हैं तो इस बार फिफ्थ राउंड से सिक्स राउंड, मतलब सिक्स राउंड में ही कट ऑफ इंक्रीज होगा। तो वो क्या इंक्रीज इंक्रीमेंट है पूरा अपन यहाँ पर एनालिसिस करेंगे। अभी पहले बात कर लेते हैं, अपन पहले बात कर लेते हैं डिसएडवांटेजेस पे, ठीक है। तो अगर आप डिसएडवांटेजेस क्या, अगर आप पार्टिसिपेट करते हैं JoSAA 6th राउंड में तो ठीक है, क्योंकि आपके पास सेकंड राउंड से फिफ्थ राउंड के बीच का ही जो टाइम है, जो ये चार नंबर से छः नंबर का जो टाइम है ना, उसी बीच में आप विड्रॉ कर सकते हैं, ठीक है, अपनी जो सीट है, अपने जो पैसे वो बचा सकते हैं। लेकिन अगर आप इसमें जाते हैं सिक्स राउंड में भी पार्टिसिपेट करना चाहते हैं तो आपके सामने क्या डिसएडवांटेजेस होंगे, क्या एडवांटेजेस होंगे, वो अपन दोनों पे बात करेंगे। सबसे पहले डिसएडवांटेजेस पे बात कर लेते हैं, पहले बुरी बातों पर बात कर लेते हैं, क्या क्या अपना नुकसान होगा। तो सबसे पहले देखो कि यहाँ पर आपके पास नो ऑप्शन ऑफ विड्रॉ, जैसे मैंने पहले बता दिया था कि ये है लास्ट राउंड, मतलब लास्ट राउंड है तो यहाँ पर आपको कोई विड्रॉ करने का ऑप्शन नहीं मिलता है, ठीक है। तो आप अपने जो पैसे वगैरह है आप विड्रॉ नहीं करा सकते हैं, ठीक है, और एग्जिट भी नहीं हो सकते हैं। तो एग्जिट और विड्रॉ आप नहीं करा सकते हैं अगर आप JoSAA 6 राउंड में जाते हैं। मतलब इसका मतलब क्या हुआ, ठीक है, कि आपको जो सीट वगैरह वो लेनी पड़ेगी, आपको जो सीट मिली है वो आपको लेनी पड़ेगी, ठीक है। और, और बात करें तो इसमें मैंने दो कॉलम बना ली कि फॉर आई आई टीज़ ओनली और फॉर एन आई टी प्लस कुछ होता है। अब ये फॉर आई आई टीज़ ओनली क्या है कि मतलब अगर आप जैसे सिक्स राउंड में भी जाते हैं तो अगर कोई आपको आई आई टी कॉलेज अभी भी अलॉट हो रहा है और कोई भी आगे सिक्स सिक्स राउंड में भी आई आई टी कॉलेज अलॉट हुआ है तो आप फिर कोई विड्रॉ करा नहीं सकते हैं, ठीक है। आपके जो जो thirty five thousand general OBC category के जो आपने थर्टी फाइव थाउजेंड पे किए हैं, ठीक है, वो अगर एडमिशन लेते हैं तो वो एडजस्ट हो जाएंगे आपकी कॉलेज फीस में, और अगर आप एडमिशन नहीं लेते हैं तो फिर कोई रिफंड नहीं होगा ये थर्टी फाइव थाउजेंड। ये आई आई टीज़ के लिए, अगर आई आई टी सीट की बात करें। लेकिन अगर एन आई टी प्लस की बात करें, ठीक है, एन आई टी प्लस में आपके G F T Is, I S T Shibpur, triple I Ts, N I T जितने भी आ जाएंगे, तो ये जो एन आई टी प्लस सिस्टम है इसमें कुछ आपका विड्रॉ हो सकता है। वो कैसे हो सकता है उस पर मैंने नीचे बात करी है, ठीक है। तो ये भी समझ के जाना कि अगर आप एन आई टी प्लस सिस्टम में हैं तो आप अपना जो है विड्रॉ एक, एक ट्रिक लगाकर अपना जो विड्रॉ करा सकते हैं, ठीक है, वो वो उस पर अपन बात करेंगे। इसके बाद फिर है कि आ, ये मैंने बता दिया कि अगर आई आई टी सीट मिली तो उसके लिए कोई ऑप्शन विड्रॉ नहीं है, और अगर एन आई टी सीट या एन आई टी प्लस वाली सीट मिली है तो उसमें कुछ हो सकता है। इसके बाद सेकंड नंबर पे अगर सेकंड डिसएडवांटेज की बात करें कि आपको जो है सीट लेनी ही पड़ेगी, ठीक है, मतलब अगर आप सीट नहीं लेते तो आपको पूरा पैसे का लॉस हो जाएगा, इसलिए तो ये पैसे पहले ही जो सीट एक्सेप्ट करने के बाद पैसे JoSAA वाले ले लेते हैं, ठीक है। तो अगर आप सीट नहीं लेते तो आपका लॉस हो जाएगा, ठीक है, लॉस ऑफ मनी हो जाएगा, और यहाँ पर कोई रिफंड नहीं है, ठीक है, कोई रिफंड का प्रोसेस नहीं है JoSAA 6 राउंड में। हाँ, और लॉस ऑफ मनी की बात करें तो अगर जनरल ओबीसी का थर्टी फाइव थाउजेंड रुपीज़ का लॉस हो जाएगा, कुछ भी रिफंड वगैरह नहीं मिलेगा, ठीक है। JoSAA 6 राउंड में जो सीट है वो आपको लेनी पड़ेगी, और वो जो, जो अगर आप सीट लेते हो तो फिर वो जो थर्टी फाइव थाउजेंड है वो आपके कॉलेज फीस में एडजस्ट हो जाएंगे, लेकिन अगर नहीं लेते हो तो फिर आपको कोई रिफंड वगैरह नहीं मिलेगा, मतलब विड्रॉ करने का कोई ऑप्शन नहीं, सीट तो आपको जो है लेनी पड़ेगी। तो एक ही रिस्क होता है, इसलिए बच्चे यहाँ पर फिफ्थ राउंड से पहले पहले मतलब जो सेकंड लास्ट राउंड है वहाँ पर विड्रॉ कराते हैं इसी कारण से। और अगर S C S T P W D है तो आपका फिफ्टीन थाउजेंड का लॉस हो जाएगा अगर आप सीट छोड़ देते हैं तो, ठीक है, सिक्स राउंड की भी सीट छोड़ देते हैं तो। ये था। तो बिल्कुल रिकमेंड करूंगा मैं कि मतलब अगर JoSAA 6th round में जा रहे हो, ठीक है, तो फिर ये माइंडसेट बना के चलना कि मेरे को फिर सीट लेनी है, ठीक है, अपना पैसे वगैरह का नुकसान नहीं करना। इसके बाद अगर बात करें अपन तीसरे डिसएडवांटेजेस की, तो यहाँ है फाइनल राउंड फॉर आईआईटीज़। मतलब ये जो सिक्स्थ राउंड है ना, इसके बाद फिर आईआईटीज़ की सीट और किसी से नहीं भराती है। मतलब यहाँ पर एक पॉइंट लिखा मैंने कि if you not report allotted IIT, the seat remains vacant and you lose money and national loss. मतलब कि अगर आप जैसे आपको सिक्स्थ राउंड में कोई सीट आईआईटी अलॉट हुई, ठीक है, भले वो थोड़ी अच्छी आईआईटी नहीं है, लेकिन आ, अपने को अलॉट हुई और अपन ने वहाँ पर जो है उस आईआईटीज़ पे जो है अलॉटमेंट नहीं दिया, उस आईआईटी पर रिपोर्ट नहीं किया, तो जो है वो आईआईटीज़ की सीट वैकेंट ही वैकेंट रह जाएगी, क्योंकि और कोई राउंड नहीं है जो आईआईटीज़ की सीट को जो फिल करेगा। जैसे अपने NIT की कोई सीट खाली रह जाती है उसके लिए सीसेब होता है ना, सीसेब में क्या हो जाता है कि आईआईटीज़ को छोड़कर बाकी जितने भी NIT GFTI इनकी जो सीट है वो फिल हो जाती हैं। लेकिन यहाँ पर क्या है कि ये जो सिक्स राउंड है ये फाइनल राउंड फॉर आईआईटीज़ है। जो मैंने यहाँ पर लिखा था ना, यहाँ पर एक पॉइंट जो मैंने मेंशन किया था कि फाइनल राउंड फॉर आईआईटीज़, इसका मतलब यही है कि अब आईआईटीज़ की सीट इसके आगे नहीं भराती हैं, ठीक है। यही यही एक सिक्स्थ राउंड है जो आईआईटीज़ की सीट को आखिरी टाइम पे फिल कर देगा, और कोई और कोई तरीके से आईआईटी सीट नहीं भराती है। और अगर आप फिर ये रिपोर्ट वगैरह नहीं करते उस कॉलेज पे, ठीक है, तो अपने पैसे भी लूज़ कर जाओगे जो भी थर्टी फाइव थाउजेंड है जनरल ओबीसी में, और एक नेशनल लॉस भी होगा कि आपने आईआईटी की सीट छोड़ दी, ठीक है, मतलब एक नेशन का भी लॉस होगा कि जो जिस बच्चे को चाहिए होगा वो नहीं ले पा रहा है और आपने उसको सीट को छोड़ी, मतलब सीट वैकेंट ही रहेगी, वो पूरे चार साल वैकेंट ही रहेगी। हाँ, इंटरनल ब्रांच चेंज आईआईटीज़ में होकर वो फिर सीट भरा सकती है, लेकिन अभी फर्स्ट ईयर के लिए तो वो सीट वैकेंट ही रहेगी। तो ऐसा मत करना, अगर IT seat IIT college allot हुआ है तो वहाँ पर फिर रिपोर्ट वगैरह कर लेना, पूरा प्रोसेस वगैरह करना, आईआईटी की सीट छोड़ना मत। इसके बाद फिर अगर बात करें अपन, ठीक है, कि एक और एक तरीके से लॉस नहीं, एक तरीके से इंस्ट्रक्शन दिया मैंने कि after six round if you go for CSAB then CSAB is only for vacant seats, ठीक है। तो अगर मान लो आपने ऐसा ऐसा सोचा है कि सिक्स राउंड के बाद मैं सीसेब में भी जाऊंगा, ठीक है, तो सीसेब तो आईआईटीज़ के लिए तो होता नहीं, आईआईटीज़ के लिए सिक्स राउंड तक सब खत्म हो जाता है। बाकी अगर आप सीसेब में जाना चाहते हो NIT प्लस के लिए, ठीक है, NIT प्लस के लिए सीसेब में जाना चाहते हो, तो ये ध्यान रखना कि सीसेब सिर्फ वेकेंट सीट्स के लिए होता है, ठीक है। जब JoSAA का सिक्स राउंड हो जाएगा ना, सेवन्थ राउंड का जब रिजल्ट आ जाएगा, तो उसके एक दो दिन के अंदर वो सीट मैट्रिक्स रिलीज करते हैं, सीट मैट्रिक्स रिलीज करता है JoSAA कि कौन कहाँ पे कौन कौन से कॉलेजेस में कौन सी सीट खाली रह गई है, तो वहाँ से आप पूरा देख सकते हो कि कहाँ कौन सी सीट खाली रह गई है, तो फिर उसी सीट के लिए सीसेब होता है। तो ऐसा नहीं सीसेब कोई नई सीट के लिए नहीं होता है, जो JoSAA में सिक्स राउंड के बाद जो सीटें खाली रह गई हैं उनके लिए आपका सीसेब ऑर्गेनाइज होता है। तो ये भी एक मतलब अपने अपने को पता होना चाहिए। इसके बाद अगर बात करें, आ, ये मैंने सारे डिसएडवांटेजेस कवर कर दिए कि कोई विड्रॉ करने का ऑप्शन नहीं, सीट लेनी पड़ेगी, नहीं तो अपना पैसे का लॉस हो जाएगा। और ये जो आईआईटीज़ की जो है वो आखिरी राउंड आईआईटीज़ के लिए, ठीक है, और जो सीसेब होता है वो सिर्फ किसके लिए होता है, वैकेंट सीट्स के लिए होता है, ठीक है। ओके, अब बात करते हैं एडवांटेजेस पे। बहुत अपन ने डिसएडवांटेजेस पे बात कर लिया कि क्या क्या नुकसान हो सकते हैं अपने सिक्स राउंड में अपन जाते हैं तो, लेकिन अब बात करते हैं क्या फ़ायदे हो सकते हैं, ठीक है, और फ़ायदे डोमिनेट करते हैं, ठीक है। एडवांटेजेस भले एक ही एडवांटेजेस है लेकिन वही डोमिनेट कर जाता है इन सारे डिसएडवांटेजेस पे, तो बड़ा फ़ायदा मिलता है। क्या है कि देखो on participating in JoSAA six round के एडवांटेज की बात करें तो बहुत हाई पीक आता है कट ऑफ में, ठीक है। जैसे मैंने कुछ 2019 के भी कट ऑफ लिए हैं तो उससे अपने को थोड़ा सा एनालाइज करते हैं उनको देख के, ठीक है। अब 2019 में क्या था, सात राउंड थे, ठीक है, और इस बार तो छः ही राउंड हो रहे, तो जो सेकंड लास्ट राउंड था वो सिक्स राउंड था 2019 में, और जो लास्ट राउंड था वो सेवन्थ राउंड था। तो सिक्स्थ राउंड से जब सेवन्थ राउंड था, सेवन्थ राउंड को जो कट ऑफ वगैरह था, ठीक है, वो कैसा गया था उस पर अपन थोड़ा एनालाइज करते हैं। और मैं यहाँ पर अदर स्टेट, ओपन और जनरल न्यूट्रल की बात कर रहा हूँ, ठीक है। यहाँ पर अगर कैटेगरी है तो कैटेगरी में तो और जंप आ सकता है, तो मैं सिर्फ इन कैटेगरी के नॉर्मल जो नॉर्मल स्टूडेंट होते हैं उनकी बात कर रहा हूँ, other state, open, general, neutral की। तो सबसे पहले अपन बात कर लेते हैं किसी टॉप कॉलेज की, टॉप ब्रांच की। तो अगर बात करें अपन NIT तिरुचिपल्ली की, NIT तिरुचिपल्ली की कंप्यूटर साइंस इंजीनियरिंग की बात करें तो वहाँ 2019 में फिफ्थ राउंड का जो कट ऑफ गया था वो गया था एक हज़ार, ठीक है, one thousand one hundred forty two तक कट ऑफ गया था। इसके बाद अगर सिक्स राउंड का देखोगे तो one thousand two eighty one तक, मतलब ज़्यादा कुछ डिफरेंस नहीं, जो टॉप कॉलेज टॉप ब्रांच है उनमें कुछ ज़्यादा कुछ डिफरेंस नहीं आता है। और अगर सेवन्थ राउंड में देखोगे तो वन थ्री सेवन थ्री। अब देखो यहाँ पर अगर मैं इन दोनों के बीच का अगर डिफरेंस निकालूँ, यहाँ मैंने कुछ डेटा भी लिखे हैं, अगर इन दोनों डिफरेंस का निकालूँ कि फिफ्थ राउंड से सिक्स राउंड के बीच का अगर डिफरेंस निकालूँ तो सिर्फ वन थर्टी नाइन रैंक का डिफरेंस आता है। और अगर सिक्स राउंड से सेवन्थ राउंड के बीच का अगर देखें, ठीक है, यहाँ पे पीक आना चाहिए था, ठीक है, लेकिन यहाँ पर देखो टॉप कॉलेज और टॉप ब्रांच है तो यहाँ पर कुछ नहीं कह सकते, यहाँ सारे राउंड जो हैं वो लगभग लगभग सेम ही चलते हैं। उल्टा तो यहाँ पर ऐसा हो गया है कि सिक्स्थ राउंड से सेवन्थ राउंड में सिर्फ 92 रैंक का ही जो है डिफरेंस आया है, ठीक है। तो ये थोड़ा सा शॉकिंग है कि मतलब सेवन्थ राउंड में भी जाकर भी, मतलब जो लास्ट राउंड से जाकर भी जो टॉप कॉलेज टॉप ब्रांच है वहाँ पर कुछ देखने को नहीं मिला अपन अपने को कट ऑफ वगैरह, ठीक है। तो इससे अपने को थोड़ा सैड नहीं होना है। यहाँ पर थोड़ा सा और आगे देखो, क्योंकि देखो ये टॉप टॉप कॉलेज और टॉप ब्रांच है तो इनमें उतना ज़्यादा हेर फेर नहीं होता है, ठीक है। सिक्स राउंड ले लो, सेवन्थ राउंड ले लो, तो आखिरी राउंड में भी कोई ज़्यादा हेर फेर नहीं होता है। लेकिन अगर बात करें अपन इसी कॉलेज की, NIT तिरुचिपल्ली की थोड़ी सी लोअर ब्रांच की बात करें कि प्रोडक्शन इंजीनियरिंग की बात करते हैं, तो प्रोडक्शन इंजीनियरिंग में 2019 में जो फिफ्थ राउंड का कट ऑफ गया था वो सोलह हज़ार फोर नाइन्टी टू गया था। इसके बाद सिक्स राउंड का sixteen thousand six twenty seven और सेवन्थ राउंड का nineteen thousand six twenty six. तो यहाँ देखने को मिला कि लगभग लगभग तीन हज़ार, तीन हज़ार सिक्स राउंड से सेवन्थ राउंड, देखो फिफ्थ राउंड से सिक्स राउंड में उतना कोई स्पाइक नहीं आया, मतलब वन थर्टी फाइव का स्पाइक आया, ठीक है। आ, ये भले टॉप कॉलेज है, थोड़ी ब्रांच अपने नीचे की ले ली, बाकी कॉलेज टॉप टॉप था तो वन थर्टी फाइव रैंक का ही डिफरेंस आया फिफ्थ राउंड से सिक्स राउंड पे। लेकिन जो सिक्स राउंड से सेवन्थ राउंड के बीच में जो मतलब आखिरी राउंड है वहाँ देखो कितना स्पाइक आया, two thousand nine hundred ninety nine rank का, मतलब लगभग लगभग तीन हज़ार रैंक का यहाँ पर डिफरेंस देखने को मिला था 2019 में। तो वही मैं बोल रहा हूँ कि यहाँ पर पीक आता है, ठीक है। पीक कब आता है, जब आपका जो कॉलेज वगैरह है, ठीक है, कॉलेज वगैरह भी डिसेंट है और जो ब्रांच वगैरह है वो भी मतलब ठीक ठाक है, तो फिर यहाँ पर अपने को देखने को मिलता है। बाकी अगर टॉप कॉलेज टॉप ब्रांच की बात करोगे तो उतना देखने को नहीं मिलेगा। इसके बाद अगर एक और मैंने ले लिया, एक ट्रिपल IT भी ले लिया, मान लो अगर ट्रिपल IT Manipur की बात करें, उसकी अपन ई सी ई सी ब्रांच की बात करें, ठीक है, तो वहाँ पर देखने को मिला था फिफ्थ राउंड में गया था thirty eight thousand three thirty two, ठीक है, अदर स्टेट यही यही वाली कैटेगरी, हाँ।
Other state open general neutral की बात कर रहा हूँ, सारे जो लिखे रैंक वगैरह लिखे हैं मैंने, ठीक है, वो other state open general neutral के लिखे हैं। तो वहाँ पर देख पा रहे होंगे कि फिफ्थ राउंड का thirty eight thousand three thirty two, three thirty two तक गया था, सिक्स राउंड का भी thirty eight thousand nine fifty two तक ही गया था, मतलब छः सौ बीस रैंक का ही डिफरेंस आया था। सेवन्थ राउंड की बात करें तो forty two thousand five hundred three का, मतलब देखो कितना ज़्यादा स्पाइक आया, three thousand three fifty one का स्पाइक देखने को मिला है यहाँ पर। मतलब सेवन्थ राउंड में, सेवन्थ राउंड में स्पाइक बहुत ज़्यादा देखने को मिलता है एज कंपेयर टू बाकी राउंड से, ठीक है। जैसे अगर अपन 2020 की भी बात करें तो वहाँ पर भी जो तुम्हें अभी देखने को मिल रहा होगा ना, सेकंड राउंड से थर्ड राउंड या थर्ड राउंड से फोर्थ राउंड, तो वहाँ उतना उतना कोई डिफरेंस देखने को नहीं मिल रहा होगा। लेकिन अगर बात करें अपन कि सिक्स्थ राउंड की बात करें तो सिक्स्थ राउंड में बहुत ऊपर पीक आएगा, ठीक है। जैसे आप यहाँ पर उतना भी मतलब पीक आता है सिक्स राउंड में, सबसे ज़्यादा पीक जो आता है वो सिक्स्थ राउंड में, फाइनल राउंड में ही पीक आता है, ठीक है, क्योंकि बच्चे फिफ्थ राउंड तक विड्रॉ करा लेते हैं। इसके बाद अगर बात करें अपन, यहाँ पर मैंने आपको बता दिया कि जो ये ट्रिपल I T Manipur की जो ई सी थी उसकी जो सेवन्थ राउंड था उसमें तीन हज़ार जो रैंक का डिफरेंस आया था सिक्स राउंड से, ठीक है, तीन हज़ार तीन सौ इक्यावन रैंक का डिफरेंस आया था, तो एक स्पाइक देखने को मिला था। इसके बाद अगर अपन अब टू थाउजेंड, मतलब ये मैंने डेटा दिखाने का मेन ये मतलब था कि देखो तुम खुद कंपेयर करो कि जहाँ पर फिफ्थ राउंड से सिक्स राउंड में वन थर्टी नाइन आया है और यहाँ सिक्स टू सेवन्थ राउंड में नाइन्टी टू, मतलब ये टॉप कॉलेज टॉप ब्रांच है, तो यहाँ अपने को डिक्रीज ही हुआ है। लेकिन अगर अपन एक नॉर्मल मतलब टॉप कॉलेजेस की थोड़ी सी नॉर्मल ब्रांच देखें तो वहाँ पर अपने को देखने को मिल रहा है कि वन थर्टी फाइव आया फिफ्थ राउंड से सिक्स राउंड पे, लेकिन जो है सिक्स राउंड टू सेवन्थ सेवन्थ राउंड में बहुत ज़्यादा देखने को मिला। और सेम केस यहाँ ट्रिपल आई टीज़ में भी और जी एफ टी आईज में भी ऐसा, जितने जितने जैसे जैसे जो कॉलेजेस हैं उनका जो ऑर्डर है वो डिक्रीज होते जाएगा, मतलब जैसे जैसे नीचे नीचे कॉलेज आते जाएंगे वैसे वैसे वहाँ ज़्यादा से ज़्यादा स्पाइक देखने को मिलेगा अपने को। तो यही बताना चाह रहा था कि सिक्स राउंड में बड़ा ऊपर नीचे होता है, ठीक है, तो ये चीज़ थी, ऊपर ही होता है नीचे क्या होता है, मतलब इस जो Cut Off है वो मतलब जहाँ जहाँ अड़तीस हज़ार जा रहा है वहाँ फोर्टी टू थाउजेंड तक भी सीट मिल जाती है। इसके बाद अगर बात करें अब टू थाउजेंड ट्वेंटी का देखें, टू थाउजेंड ट्वेंटी का अपने पास क्या क्या डेटा है, अपने पास सेकंड राउंड, थर्ड राउंड और फोर्थ राउंड का डेटा है। तो अगर उसको एनालाइज करें सेम कॉलेजेस के लिए, जो मैंने ऊपर जो तीन कॉलेजेस लिए थे, ठीक है, और जो ब्रांचेस ली थी सेम उसके लिए एनालाइज करें तो एन आई टी तिरुचिरापल्ली की अगर सी एस सी की बात करें तो यहाँ तो बड़ा घमासान युद्ध रहा। यहाँ तो देखोगे तो सेकंड राउंड का six thirty five, third round का भी six thirty five, fourth round का भी क्लोजिंग रैंक सिक्स थर्टी फाइव ही थी। तो मतलब कोई इंक्रीमेंट कोई डिक्रीमेंट नहीं हुआ। ये रीज़न मैंने आपको यहाँ पर भी अपने को थोड़ा बहुत देखने को मिला था कि जो टॉप कॉलेज है वो टॉप ब्रांच है वहाँ अपने को उतना कोई देखने को नहीं मिलेगा। इसके बाद अगर बात करें वही एन आई टी तिरुचिरापल्ली की प्रोडक्शन इंजीनियरिंग की बात करें तो यहाँ पर देखोगे तो सेकंड राउंड का अभी अभी ये टू थाउजेंड ट्वेंटी का बता रहा हूँ मैं, सेकंड राउंड का अट्ठारह हज़ार तक गया, उसके थर्ड राउंड का अट्ठारह हज़ार और फोर्थ राउंड का अट्ठारह हज़ार ग्यारह सौ उन्नीस। मतलब अगर यहाँ से यहाँ देखोगे तो सिर्फ एटी नाइन रैंक का डिफरेंस और थर्ड राउंड से फोर्थ राउंड का देखोगे तो सिर्फ कुछ भी डिफरेंस नहीं है, ठीक है, क्लोजिंग रैंक में सिर्फ जीरो का डिफरेंस है, कुछ नहीं है, वहीं पे वहीं स्टक रहा, ठीक है। और वहीं अगर अपन बात करते हैं N I T Tiruchirappalli production engineering की बात कर रहे थे, अपन फिफ्थ राउंड की बात करें तो सोलह हज़ार तक गया था, तो यहाँ पे मतलब अठारह हज़ार तक भी गया है, मतलब ठीक है, मतलब यहाँ से जो जो टॉप कॉलेजेस की जो ब्रांचेज हैं वहाँ मतलब ज़्यादा रैंक पे भी मिली है, ठीक है, मतलब बच्चों ने ज़्यादा रैंक पे भी प्रेफर किया है यहाँ पर, ठीक है। तो जहाँ वो सोलह हज़ार पे बंद हो जा रही थी फिफ्थ राउंड में, वहाँ पर ये अठारह हज़ार पर अभी रुकी हुई है, तो मतलब एक इंक्रीमेंट देखने को मिला है यहाँ पर। इसके बाद अगर बात करें अपन ट्रिपल आई टी मणिपुर की बात करते हैं, अपन एक लोअर ट्रिपल आई टी ले लेते हैं और उसका अगर Cut Off analysis देखें तो देखें अगर सेकंड राउंड में उसका thirty eight thousand eight twenty three, मतलब लगभग लगभग जो सेवन्थ राउंड जो मतलब यहाँ पर 2019 के जो Cut Off वगैरह जा रहे थे उसके लगभग लगभग ही Cut Off वगैरह जा रहे हैं, कोई मतलब ऊपर नीचे ज़्यादा देखने को नहीं मिल रहा अपने को। इसके बाद ट्रिपल आई टी मणिपुर की अगर बात करें अपन तो सेकंड राउंड का thirty eight thousand eight twenty three और थर्ड राउंड का thirty nine thousand nine fifty fifty two जो अपने को रैंक डिफरेंस देखने को मिला वो एक हज़ार एक सौ उनतीस रैंक का डिफरेंस देखने को मिला। और थर्ड से फोर्थ राउंड का जो देखने को मिला वो फोर्टी थाउजेंड तक गया और यहाँ पर अपने को जो देखने को मिला वो फाइव फोर्टी फाइव रैंक का ही देखने को मिला डिफरेंस। तो वही है कि यहाँ पर उतना उतना ज़्यादा कोई देखने को मिलता नहीं है, ठीक है। जो लोअर कॉलेजेस है वहाँ अपने को देखने को मिलेगा सिक्स्थ राउंड में ही। तो रिकमेंड बिल्कुल करूँगा कि सिक्स्थ राउंड में जाओ। अगर ये सब डिसएडवांटेज को भी दिमाग में रखना कि सिक्स राउंड में जो सीट मिल गई फिर वो मिल गई, फिर वो अपने विड्रॉ नहीं करा सकते उस चीज़ का, ठीक है। तो जो अपने चॉइस फिलिंग अगर तगड़ी वगड़ी करी होगी, अब जैसे एक और चीज़ बता दूँ कि जिसने चॉइस फिलिंग बिल्कुल तगड़ी करी होगी, जिसको अभी सीट मिल गई है और जो ऊपर है वो चॉइस फिलिंग अच्छी करी होगी, तो बिल्कुल जाओ ROUND 6 में, कोई दिक्कत कहीं से नहीं आएगी, ठीक है। अगर कोई अच्छा कॉलेज मिल भी गया तो अपने को जो अभी मिला उससे अच्छा ही मिलेगा ना सिक्स राउंड में भी, तो कोई दिक्कत नहीं। अगर तुम्हें चॉइस फिलिंग तुमने अगर सही साइड करी है, ठीक है, मतलब जो कॉलेज मिला उससे अच्छे ही ऊपर कॉलेजेस डालें तो बिल्कुल ROUND 6 में कहूँगा बिल्कुल जाओ, कोई दिक्कत नहीं आएगी कहीं से कहीं। इसके बाद अगर बात करें, हाँ बस ये ध्यान रखना कि अगर सीट मिल गई तो फिर सीट ले लेना ही, ठीक है, नहीं तो फिर आ, पैसे वगैरह अपना लॉस हो जाता है। इसके बाद मैंने यहाँ पर जैसे एक पॉइंट बताया था, ये मैंने आपको एडवांटेजेस और डिसएडवांटेजेस बता दिए, ठीक है, और अपना ओपिनियन भी दे दिया। अगर ये डिसएडवांटेजेस को तुम अपने मद्देनजर रखते हो और फिर जाते हो ROUND 6 में तो कहीं से कोई दिक्कत नहीं आएगी। चॉइस फिलिंग भी अच्छे से करी है तुमने तो ROUND 6 में जा सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। इसके बाद अगर बात करें अपन, और जिनको आई I T seat मिल गई है ROUND 6 में वो तो फिर वहीं डन करा लेंगे, ठीक है। और अब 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 अपन बात करें, यहाँ पर मैंने कुछ लिखा था कि जो है सीट ले, यहाँ पर एक लिखा था no option of withdraw for N I T plus कुछ हो सकता है, ठीक है। अभी कुछ हो क्या हो सकता है, ठीक है, मतलब अगर आप विड्रॉ जिस बताया ना सिक्स राउंड के बाद आपको सीट लेनी पड़ेगी, आप विड्रॉ नहीं करा सकते, लेकिन एन I T plus के लिए एक एडवांटेज है। उनके लिए क्या एडवांटेज है कि वो सी सेप के लिए भी जा सकते हैं, ठीक है, ओबियसली सी सेप के लिए जा सकते हैं, अप्लाई कर सकते हैं, आई I T वाले भी कर सकते हैं, लेकिन आई I T वाले की अगर करते तो उनके लिए एक पॉइंट लिखा हुआ है यहाँ पर कि candidates having a seat allotted in an I I T till seventh JoSAA round, ये 2019 का है, ठीक है, तो 2019 में पॉइंट मेंशन था कि, और 2020 में भी लगभग लगभग यही रहेगा, इतना कोई चेंजेस नहीं आता है। इसके बाद candidates having a seat allotted in I I T till seventh JoSAA round can also participate in special round, but the seat acceptance fees and institution fee will not be adjusted in a special round participation fees. मतलब कि कर सकते हो पार्टिसिपेट, जिनको आई I T college भी अलॉट हुआ है वो भी सी में पार्टिसिपेट कर सकते हो, लेकिन उनकी जो फी वगैरह है, ठीक है, वो एडजस्ट नहीं होगी किसी भी स्पेशल राउंड में, ठीक है, मतलब फी वगैरह कुछ भी रिफंड वगैरह नहीं होगा उनका, ठीक है। तो ये मैंने बता दिया आई I T student के लिए। अब बात कर लेते हैं कि जो मैंने यहाँ पे बोला था कि फॉर एन I T plus के लिए कुछ उनका विड्रॉ, कुछ ऐसा उनके लिए ऐसा कुछ सिस्टम है, ठीक है, ऐसा कुछ ट्रिक है जिससे लगा कि अपना जो पैसा वगैरह वो रिफंड करा सकते हैं। कैसे करा सकते हैं अगर ROUND 6 में जाने के बाद भी, कि देखो सबसे पहले आप क्या कर लो, ROUND 6 में चले जाओ, कोई दिक्कत नहीं है, ROUND 6 में चले जाओ। उसके बाद फिर स्टेप 2 क्या कर लो कि मान लो आप तीन केसेस हो सकते हैं कि या तो आपको पहली जो गॉट सीट फर्स्ट टाइम, आपको पहली बार ही सीट मिली सिक्स राउंड में, ठीक है, मतलब आपको फर्स्ट राउंड से लेकर फिफ्थ राउंड तक कोई सीट ही नहीं मिली और आपको सिक्स राउंड में भी पहली बार सीट मिली, या तो ये केस हो सकता है, या तो आपकी सीट जो है वो अपग्रेड हुई है, मतलब आपको फिफ्थ राउंड तक कोई ना कोई सीट मिली गई थी और सिक्स राउंड में जाके आपको सीट अपग्रेड हुई है, ठीक है, और या फिर अपग्रेड नहीं हुई, एज इट इज़ रह गई। ये तीन ही केस पॉसिबल हो सकते हैं, या तो पहली बार सीट मिली सिक्स राउंड में, या तो अपग्रेड हुई, या तो वही की वही रही, ठीक है। ये तीन केस हो सकते हैं। अभी तीनों केस में आपको क्या करना है कि अगर मान लो आपको सी सेब में जाना है, ठीक है, सी सेब में जाना है, ये केस फोर लिया है मैंने, ठीक है ना। अभी केस फोर क्या है जो मैंने यहाँ पर बताया था, एक, एक वीडियो बनाई थी कि आपको कितने पैसे वगैरह काउंसलिंग फीस क्या लगती है, उसके लिए मैंने जो केस बनाया था। इस वीडियो को देख सकते हो, सिंपली कुछ नहीं करना है, यूट्यूब पर चले जाना, यहाँ यूट्यूब ओपन करना और यूट्यूब ओपन करने के बाद सिंपली Shobhit Pal को सर्च कर लेना। ये खुलता है यूट्यूब, जैसे ही खुलेगा इसके बाद यहाँ पर Shobhit Pal को सर्च कर लेना। Shobhit Pal सर्च करने के बाद यहाँ पर चैनल आ जाएगा। चैनल आने के बाद फिर यहाँ पर एक वीडियो अपलोड करके रखी है मैंने कि काउंसलिंग फीस वगैरह अगर वो नहीं देखी है, ठीक है, हाँ डेट वगैरह भी बता दी है कि सी सेप जो है वो सोलह नवंबर से स्टार्ट वगैरह होगा, सब कुछ यहाँ पे बता दिया है। तो इस वीडियो को देख सकते हो अगर तुम्हें सी सेप के जो काउंसलिंग फीस वगैरह है वो अगर उसकी इन्फॉर्मेशन लेनी है। और एक और वीडियो यहाँ पर मैंने बताई थी सी सेप से रिलेटेड, ठीक है, कि जो सी सेप वो तीन टाइप्स के होते हैं, N I U N I U T, S F T I और जो है एन आई टी प्लस वाला। तो ये जो होगा सोलह नवंबर को एन आई टी प्लस वाला होगा। तो एक और यहाँ पर मैंने सी सेप से रिलेटेड एक और वीडियो यहाँ पर बनाई थी कि ये वाली वीडियो, इसको भी देख सकते हो, यहाँ पर पूरा एक्सप्लेन कर दिया सी सेप का प्रोसेस, ठीक है। और यहाँ मैंने जो ये वाली जो वीडियो थी इसमें पूरा वो बताया था, मतलब तीन वीडियो पर्टिकुलरली सी सेप पे बनाई है, ठीक है, उनको चेकआउट कर सकते हो। और अभी अपन वापस आ जाते हैं अपने अपने उस पर कि अपन क्या बात कर रहे थे। अपन बात कर रहे थे कि यहाँ पर आप सिक्स राउंड में जाना चाहते हो, जो एन आई टी प्लस वाले, जिनको एन आई टी प्लस में से कोई कॉलेज मिला है, ठीक है, मतलब triple I T, G F T I या आई एस टी शिवपुर या एन आई टी में से कोई कॉलेज मिला है, तो अगर वो सिक्स राउंड में जाना चाहते हैं और अपना जो पैसा वगैरह वो बचा सक बचाना चाहते हैं तो उनके लिए एक है कि वो केस फोर में चले जाएँ। केस फोर जो यहाँ पर जो केस फोर बताया था मैंने, वो केस फोर में चले जाए, वो वीडियो मिल जाएगी आपको, जो भी मैंने बताया ना वहाँ वीडियो में आपको ये पूरा एक्सप्लेन कर दिया मैंने क्या है। तो केस फोर में चले जाएँ। केस फोर में क्या था कि सबसे पहले JoSAA 6th round में जाओ, ये तीन केसेस हो पाएगा, पहली बार आपको सीट लो, अपग्रेड हुई या एज इट इज़ रह गई, तो उसमें केस में क्या करो, आप उस कॉलेज पर रिपोर्ट ही मत करो, ठीक है। अगर उस कॉलेज पर रिपोर्ट ही नहीं करोगे तो क्या होगा कि आपका जो पैसा है, ठीक है, जो आपने, अगर आप जनरल ओबीसी के स्टूडेंट हो तो जनरल ओबीसी में जो आपका पैंतीस हज़ार रुपये जो आपने दिया था ना, अगर आपको पहली बार सीट अलॉट हुई या फिर आपकी सीट अपग्रेड हुई या एज इट इज़ हुई, ये तीनों केस में से आ, आ, आपको हुआ, ठीक है। या एक और केस भी हो सकता है ना, आपको सीट सिक्स राउंड में मिली ही नहीं, ठीक है, सिक्स राउंड में नहीं मिली तो वो अलग केस है। मैं अभी बात कर रहा हूँ कि इन तीनों में से केस में बात कर रहा हूँ कि josaa में, और यही मेजोरिटी केसेस होंगे जिनको josaa में भी सीट वगैरह मिल गई होगी और वो सिक्स राउंड में जाना, वो सी में जाना चाहते हैं, या मतलब अपना जो ये है सिक्स राउंड में भी जाना चाहते हैं और सी में भी जाना चाहते हैं, तो उनके लिए मैंने बताया कि हाँ क्या कर लो वो कि आप आ, ये मैंने आपको बताया कि जनरल ओबीसी का जो अपना पैंतीस हज़ार रुपये लगता है उसको आप कैसे बचा सकते हो, ठीक है, कैसे निकलवा सकते हो josaa से। तो ये कर लेना कि आप क्या करो, जो कॉलेज है वहाँ पर रिपोर्ट ही मत करो और जो सीसे में पार्टिसिपेट कर लो, ठीक है, सीसे में पार्टिसिपेट कर लो और सीसे में देख लो कि सीसे में फिर आप पार्टिसिपेट करोगे तो आपको फिर डेढ़ हज़ार रुपये ही देने पड़ेंगे, ठीक है। यहाँ पर जैसे मैंने केस पर मेंशन किया था कि या सिर्फ आपको जनरल ओबीसी से सिर्फ डेढ़ हज़ार रुपये ही देने पड़ेंगे। क्यों? क्योंकि आप उस कॉलेज पर आपने रिपोर्ट ही नहीं किया, मतलब आपकी वो जो सीट है वो क्या हो गई, कैंसिल हो गई, वो सीट कैंसिल हो गई और सीट कैंसिल हो गई और जो आपके जो पैंतीस हज़ार रुपये थे वो यहाँ एडजस्ट हो जाएंगे। जो सीसेप में आपको छत्तीस हज़ार पाँच सौ पे कर रहे थे ना, वो उस छत्तीस हज़ार पाँच सौ में से आपका जो पैंतीस हज़ार रुपये है वो josaa से सीसेप में आ जाएगा और डेढ़ हज़ार रुपये जो है वो आपको एक्स्ट्रा पे करने पड़ेंगे। तो डेढ़ हज़ार रुपये आप एक्स्ट्रा पे कर दो, ठीक है। और जो आपको सीसेप में जो भी सीट अलॉट हुई है, ठीक है, अगर वो नहीं भी मिलती है, फॉर एग्जाम्पल सीसेप में कोई भी सीट आपको नहीं मिलती है, ठीक है, कोई भी सीट अगर सीसेप में नहीं मिलती है तो आपके जो पूरे पैसे हैं वो बैक हो जाएंगे, ठीक है। मतलब वो जो डेढ़ हज़ार रुपये कट करके जो भी आपने छत्तीस हज़ार पाँच सौ पे किया जनरल ओबीसी कैटेगरी में, तो उसका डेढ़ हज़ार रुपये कट जाएगा और पैंतीस हज़ार रुपये आपको रिफंड हो जाएंगे। तो रिफंड सिर्फ एक ही तरीके से हो सकता है सीसेप में, बस यही कि आपको कोई सीट मिली ही नहीं, जो दो राउंड होंगे सीसेप के उसमें कोई सीट मिली नहीं तो, तो ही आपको रिफंड होगा, और कोई तरीका रिफंड का नहीं है सीसेप में, ठीक है। एडजस्ट हो सकता है, एडजस्ट का मतलब है कि अगर आपको सीट मिली है तो जो भी आपके जो पैसे वगैरह हैं वो कॉलेज फीस में एडजस्ट हो सकते हैं, लेकिन रिफंड होने का सिर्फ एक ही तरीका है जब आपको सीट कोई ना मिले तो, ठीक है। और रिफंड का भी यही है कि डेढ़ हज़ार रुपये कट के आपको पैंतीस हज़ार रुपये मिल जाते हैं। इसके बाद हाँ, जिसमें बात करता हूँ अब ये केस, केस फोर में किसे जाना चाहिए। केस फोर में उसे ही जाना चाहिए जिसको सिक्स्थ राउंड में भी उसकी सेटिस्फैक्ट्री सीट नहीं मिली है, ठीक है। मान लो कोई अगर अच्छी सीट अपने को नहीं मिली है तो अपन क्या चाहते हैं, उस सीट को नहीं लेना चाहते हैं, ठीक है, अपने को नहीं पढ़ना उस, उस कॉलेज में, उस, उस ब्रांच में, तो फिर अपन ये काम कर सकते हैं, ठीक है, अपन सिक्स राउंड में जा सकते हैं और उस कॉलेज पर रिपोर्ट ही नहीं करें तो फिर अपने को सिर्फ डेढ़ हज़ार रुपये ही देने पड़ेंगे, ठीक है। और अगर ऐसा करना चाहते हो कि सीसे में भी जाना चाहते हो और जो सीट वगैरह है उसको होल्ड पर रखना चाहते हो, मतलब वो जो सीट वगैरह वो भी तुम्हारी कैंसिल ना हो, ठीक है, तो अगर कैंसिल ना हो तो उसके लिए फिर केस टू, ठीक है, केस टू में बताया था मैंने कि जैसे अगर रिटेन रखना चाहते हो, ठीक है, तो तुम्हें extra thirty six thousand five hundred rupees pay करने पड़ेंगे। यहाँ पर कितना पे करना पड़ा था, सिर्फ डेढ़ हज़ार रुपये ना, और यहाँ पर अपने को फिर extra thirty six thousand five hundred rupees pay करने पड़ेंगे, मतलब टोटल पैंतीस हज़ार जो अपना था अपने उसमें josaa में पे कर दिया था, और छत्तीस हज़ार पाँच सौ अपने को और पे करने पड़ेंगे, मतलब टोटल अपने को इकतीस हज़ार पाँच सौ पे करने पड़ेंगे। क्यों? क्योंकि अपन दो सीट को ले रहे हैं ना, एक तो josaa की सीट अपन रिटेन रख ही रहे हैं और जो सीसे में भी जा रहे हैं, तो सीसे में आपको सीट लेने से पहले ही पैसा पे करना पड़ता है। josaa में क्या था कि सीट मिलती तब बाद में अपन पैसा पे करते थे ना, जब सीट मिलने के बाद डॉक्यूमेंट वेरीफाई कराने के बाद मिलते थे, लेकिन सीसे में ऐसा नहीं है, सीसे में आपको पहले ही पैसा पे करना पड़ेगा। तो अब दो सीट का पैसा पे कर रहे हो इसलिए इतना ज़्यादा पे, पैसा पे करना पड़ेगा। डरो नहीं, ये पैसा कहीं नहीं जाएगा, ठीक है। अगर आपको सीट मिल जाती है तो पूरा जो पैसा है वो एडजस्ट हो जाएगा, ठीक है, डेढ़ हज़ार रुपये कट के सत्तर हज़ार रुपये जो पूरा एडजस्ट हो जाएगा कॉलेज फीस में। तो यही बता रहा था कि अगर आप सीट रिटेन रखना चाहते हो तो ये काम कर सकते हो, ठीक है, रिटेन रखना चाहते हो तो ऐसा कर सकते हो कि उस सीट को रिटेन भी रखना। हाँ, रिटेन करने के लिए फिर एक एफिडेविट, ये ध्यान रखना, ठीक है, एफिडेविट आपको ये जो, तो ये 2019 का एफिडेविट था, आ, अब 2020 का भी लगभग लगभग ऐसा ही रहेगा, बस यहाँ पर डेट वगैरह चेंजेस होगी। तो ये जो एफिडेविट है इसको ही समझ लो इस एग्जाम्पल से कि ये पचास रुपये के स्टाम्प पेपर पे आपको ये एफिडेविट बनाना पड़ेगा। अब रिटेन रखना चाहते हो, ये केस टू में अगर आना चाहते हो, ठीक है, अगर सीसे में जाना चाहते हो और केस टू में अगर आना चाहते हो, ठीक है, ये अगर रिटेन रखना चाहते हो josaa की सीट, तो ये आपको एफिडेविट देना पड़ेगा, ठीक है। इस एफिडेविट को पढ़ सकते हो, यहाँ लिखा हुआ है कि मैं जो है वो josaa स्पेशल राउंड में पार्टिसिपेट करना चाहता हूँ और my current seat allotted of JoSAA round will be cancelled and I will not, अगर हाँ मतलब ये है कि अगर मैं रजिस्टर वगैरह नहीं, नहीं करता हूँ, अगर ये तुमने एफिडेविट दे दिया और अगर जो स्पेशल राउंड के लिए एफिडेविट मतलब जो सबमिट कर दिया और रजिस्टर नहीं करते हो, सोलह, जो सोलह नवंबर को जो डेट है उस पर अगर रजिस्टर नहीं करते हो तो फिर यहाँ पर ये एफिडेविट में साफ साफ लिखा हुआ है कि तुम्हारी जो सीट वगैरह है, जो josaa की सीट वगैरह है वो भी कैंसिल हो जाएगी। तो ऐसा मत करना, प्रॉपरली अगर, अगर एफिडेविट तभी देना जब बिल्कुल सीरियस हो स्पेशल राउंड जाने के लिए, ठीक है। तो यहाँ पर पूरी ये चीज़ें इसको पढ़ सकते हो। ये एफिडेविट अपने को यही एफिडेविट पे नहीं बना के देना, अपने को यहाँ पर ये जो है ना क्या बोलते हैं पचास रुपये के स्टाम्प पेपर पे ये सारी चीज़ें लिखवानी है, ठीक है। जो नोटरी वाला वो सारी चीज़ें ये सब लिख देगा आपकी, ठीक है। ये इसका कोई प्रिंट आउट वगैरह नहीं, ये खाली एक फॉर्मेट है। तो इस फॉर्मेट का आपको जो है वो पचास रुपये के स्टाम्प पेपर पे जो है वो टाइप करवाना है, ठीक है ना। कि the following is to be printed and typed and then fully filled on rupees fifty rupees non judicial stamp paper and duly notarised. तो यहाँ पर आपको जो पचास रुपये के स्टाम्प पेपर पर ये सारी चीज़ें लिखवानी है सर, अपना नाम वगैरह जो भी अपने को सीट वगैरह जो भी प्रोग्राम वगैरह अलॉट हुई थी, कब ये कब एफिडेविट लगेगा, ठीक है। ये पचास रुपये का एफिडेविट है वो कब लगेगा, जब आप josaa की सीट भी रिटेन रखना चाहते हो, ठीक है। ये जो जो, जो josaa की सीट है केस टू में आना चाहते हो, josaa की सीट में रिटेन रखना चाहते हो। I think video बहुत लंबी हो गई है और मैंने पूरी एक एक चीज़ यहाँ पे एक्सप्लेन कर दी है किसे josaa 6 राउंड में जाना चाहिए, और सीसेप पे भी कुछ कुछ चीज़ें बता दी हैं। अब जो रिफंड प्रोसेस है सीसेप का उसको मैं नेक्स्ट वीडियो में बता दूंगा, अभी वीडियो बहुत ज़्यादा लंबी हो गई तो ठीक है। अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक कर देना, चैनल पर पहली बार आए तो सब्सक्राइब कर देना, ठीक है। और थोड़ा सा अप्रिशिएट कर दिया करो, ठीक है, मतलब लाइक वगैरह से कर दिया करो तो मुझे मोटिवेशन मिलता रहेगा ऐसे ही, मतलब थोड़ा आपके लिए रिसर्च वगैरह करने के लिए, ठीक है। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।